हाय एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RADHA KI RASOIBysJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ सोयाबीन के सब्जी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, सोयाबीन की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे 125 ग्राम सोयाबीन लिए हैं। एक ग्राम में 125 ग्राम है, आप देख सकते हैं। ये मीडियम वाला सोयाबीन सोयाबीन है, न ज़्यादा बड़ा न ज़्यादा छोटा वाला है। यहाँ पे चार कप पानी बॉईल होने के लिए रख दिए थे। इसमें सोयाबीन को उबालेंगे थोड़ा सा ताकि सोयाबीन सॉफ्ट हो जाए। तो आज मैं उबाल कर सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से ये उबल रहा है। जैसे जैसे उबल रहा है वैसे वैसे सोयाबीन की साइज़ बड़ी हो रही है। तो यहाँ पे कुछ देर तक इसे तीन से चार मिनट तक उबाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उबल चुका है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप उबाल कर एक बार ज़रूर सोयाबीन की सब्ज़ी को बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो सारे सोयाबीन को इसी में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे। तब तक एक पैन में यहाँ पे दो चम्मच तेल डालेंगे। ये सरसों का तेल है फ्रेंड्स, आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं ऐड कर सकते हैं। मैं सरसों के तेल में आज सब्ज़ी बना रही हूँ। तीन मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे लंबे लंबे स्लाइस में काट लिए हैं। इसे थोड़ी देर तक भुनेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक, जब तक इसका थोड़ा कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पे तीन से ढाई है लाल मिर्च है ढाई, और लहसुन की कलियाँ हैं दस, बारी बारी काट लिए हैं। थोड़ा प्याज के साथ इसे भी भून देंगे। तो आप देख सकते हैं जैसा कि प्याज का कलर फ्रेंड्स चेंज हो चुका है, प्याज भून चुकी है। इसे भी निकाल कर ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे, ठंडा हो जाएगी। इसके बाद इसे पीसेंगे। तो यहाँ पे जो सोयाबीन है ठंडी हो चुकी है, तो इसके पानी को अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे फ्रेंड्स। इसमें थोड़ा भी पानी न रहे, अच्छी तरह से निचोड़ना है, इसके पानी सारा निकल जाए। तो हाथों की मदद से दबाकर इसको निचोड़ लेंगे। सारे ही सोया बड़ी को ऐसे ही निचोड़ लेंगे और बहुत आसानी से इसके पानी सारे निकल जाते हैं। और सोयाबीन भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है बॉयल होकर। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पे पानी सारा निचोड़ चुके हैं, आप देख सकते हैं सोयाबीन ड्राई हो चुका है। यहाँ पे फ्रेंड्स उसी पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे और इस सोयाबीन को डालकर थोड़ा फ्राई करेंगे। फ्राई करने से थोड़ा सोयाबीन का टेस्ट और सब्जी में बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है इसमें। तो इसे एक बाउल में निकाल लेंगे।
ऐसे ही सारे सोया बड़ी को निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मिक्सर जार में जो प्याज वाला मसाला बनाए थे उसको डालकर इसका स्मूथ पेस्ट बनाना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी डालकर नहीं पीसना है फ्रेंड्स, कम से कम बस दो चम्मच ही पानी इसमें ऐड करना है। दो चम्मच पानी डालकर इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मसाला पीसकर तैयार हो चुका है, एकदम स्मूथ पिसा हुआ है। बहुत ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं करना था। और यहाँ पे सोया बड़ी है, इसमें 200 ग्राम दही लेंगे। दही फेंट लिए हैं तो आप ध्यान दें कि दही को जब भी इसमें ऐड करें तो फेंट कर ही ऐड करें। एक चम्मच Kashmiri लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वादानुसार डालकर इसको मिला लेंगे। अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे। दही को सोयाबीन के साथ मसालों के साथ मिलाने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, इसलिए थोड़ा सा इसे मैरिनेट कर दे रहे हैं सोयाबीन को दही से, दही और मसालों के साथ। तो अब इसे साइड रख देंगे, तब तक अगली तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे पैन में दो टेबल स्पून तेल लेंगे। एक तेज़पत्ता है जिसके दो टुकड़े कर लिए हैं, जावित्री है, चार से पाँच काली मिर्च है, दो लौंग, आधा चम्मच जीरा है, एक चौथाई छोटी चम्मच दालचीनी पाउडर है। तो फ्रेंड्स साबुत ना ऐड करके यहाँ दालचीनी का पाउडर ऐड करेंगे तो सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। दो से तीन हरी मिर्च है जिसे बारीक काट ली हूँ। अब यहाँ पे मसाले मिला देंगे जो पीस कर रखे थे, तेल के साथ मसालों को भून लेंगे। थोड़ा सा चलाते हुए इसे भुनेंगे मसालों को, अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे। और वो मिक्सर का जार जो था उसे थोड़ा सा धो करके उसी में पानी डाल दिए हैं, दो से तीन टेबल स्पून। तो अब मसालों को थोड़ी देर तक भुनेंगे। वैसे तो प्याज पकी हुई ही है, भुन चुकी है पहले से, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। थोड़ी देर तक दो से तीन मिनट ही इसे चलाते हुए थोड़ा सा भुनेंगे। अब इसके बाद वो जो मैरिनेशन रखे थे अब इसे ऐड करेंगे सोयाबीन वाला, तो सारे ही यहाँ पे ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा इसी बर्तन में पानी डालकर थोड़ा सा मसाले छूट जाएँगे, डाल लेंगे। और इसे चलाते हुए सारे मसाले मसालों के साथ सोयाबीन को मिला लेंगे फ्रेंड्स। अच्छी तरह से मिलाकर इसे ढक करके चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे, जब तक ये तेल सेपरेट ना हो जाए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि तेल सेपरेट हो चुका है मसालों से। तो इसे चलाते हुए थोड़ी देर तक और भुनेंगे।
और बहुत ही प्यारा कलर आया हुआ है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाले को भी मिला लेंगे। कसूरी मेथी है, क्रश करके डाल रही हूँ, एक चम्मच है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। तो कसूरी मेथी आप ज़रूर ऐड करें, एकदम रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आता है सब्जी में। ढक करके इसे चार से पाँच मिनट तक फिर मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरह से मसाले भुन चुके हैं और तेल भी सेपरेट हो चुका है। जितना सब्जी को अच्छी तरह से भुनेंगे उतना ही आपकी सब सब्जी स्वादिष्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे गर्म पानी ऐड कर रहे हैं। तो लगभग डेढ़ से दो कप यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। सब्जी आपको कितना थिक चाहिए वो आप पे डिपेंड करता है और ग्रेवी जितना पतली गाढ़ी चाहिए तो आप पानी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे टोटल दो कप पानी ऐड करूँगी। स्वादानुसार नमक। फ्रेंड्स नमक को सोच समझ कर डालना है क्योंकि मैरिनेशन के समय भी नमक डाली थी मैं, तो थोड़ा सा ही नमक इसमें फिर ऐड करना है या स्वादानुसार ढककर फिर से चार से पाँच मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि सब्जी अच्छी तरह से पक जाए और सारे मटेरियल एक सार हो जाए मिलकर। आप देख सकते हैं कि सब्जी का कलर बहुत ही प्यारा आया हुआ है और तेल भी सेपरेट हो चुका है अच्छी तरह से। तो अब यहाँ पे सब्जी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स बहुत ही स्वादिष्ट बनी हुई है सब्जी, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे सर्व कर लेते हैं। और फ्रेंड्स अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स सब्जी यहाँ पे तैयार है। तो लीजिए फ्रेंड्स सोया बड़ी की सब्जी बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके भी बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। और इसे रोटी, नान, पराठा किसी के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स मेरे तरीके से आप जब तक इस रेसिपी को नहीं बनाएंगे तब तक इसकी वैल्यू नहीं समझेंगे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।